हलो एव्रीवान वेल्कम टू ग्लोबल ऑनलाइन तो स्टूडिंट्स आज की ये वीडियो आप सभी एंटिये यूजिसेनट आस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट आंड इंफॉर्मेटिव वीडियो है सो ये वीडियो सभी तरह के एस्पिरेंट्स के लिए हैं कुछ वो हैं जिनके एक्जाम में अभी सरफ दो से तीन दिन बाकी हैं आप सभी को पता ही होगा कि एंटिये ने एक ओफिशल नोटस रिलीज कर दिया है जिसमें उन्हों ये confirmation दे दी है कि 9 जुलाई से exam होने वाला है कुछ एक subjects का और बाकी के जो subjects है उनका exam August में होने का final हो चुका है So ये video दोनों ही तरह के students के लिए important है इस video में मैं कुछ ऐसे smart tricks आप सभी के साथ share करूँगी जो की guaranteed काम करते ही करते हैं इस कम समय में भी ये ही tricks मैंने अपने examination में भी use किया था और इसी के basis पे मेरा exam qualify हुआ है मेरा GRF qualify हुआ है So इसलिए मैं आप सब के साथ ये smart tricks को भी share करना चाहती हूँ तो अच्छे से इस video को देखेगा जो भी points में बताऊंगी उनको भी आप लोग जरूर note कीजेगा So आप सभी देख सकते हो यहाँ पे 9th, 11th and 12th July को exam है So आज क्या date हो चुकी है? आज हो चुकी है 5 July So 4 to 5 days बागी है सिरफ कैसे तयारी करनी है? पहले इन बच्चों पे focus करते हैं इन students पे focus करते हैं ठीक है? तो यह समय तो students ऐसा है कि आप लोग concepts पे बिल्कुल भी मत जाएए ठीक है? आपने देखो paper 1 में total 10 units है paper 2 में total 10 units है आपने चाहे 1 unit पड़ी है चाहे 2 unit पड़ी है किसी भी paper की ठीक है? अब आप तो पहले तो उसको revise कीजिए एक या दो दिन में ठीक है? उसके बाद क्या करना है? उसके बाद आप लोगों ने नया कुछ concept पढ़ने की कोशिश बिल्कुल भी मत कीजिए previous जो पढ़ा है या interesting जो लगता है या आपको पहले से किसी चीज का knowledge है उसको पढ़िए और बाकी कीजिए smart work हमीशा मैं बोलती हूँ कि smart work करना है हम लोगों को ठीक है? सभी students को बोल रही हूँ August वालों को भी बोल रही हूँ ठीक है? इस समय में आपने क्या करना है students जो quick revision series होती है जिसमें होता है कि एक unit को एक आर में cover करवाया जाता है आप YouTube पे देख सकते हो या फिर theory lectures देख सकते हो कुछ भी देख सकते हो जिसमें आप comfortable हो ठीक है वन आर में वन जो unit करवाई जाती है इस तरह की वीडियोज होती है आप इस समय पे उनको देखो ठीक है तो वो भी कौन से topics पढ़ने है जिसमें आपको interest है कई बार कुछ ऐसी units होती है जैसे मान लीजे paper 1 में आप लोगों का teaching aptitude and research aptitude miss हो चुका है लेकिन यह most important units है ठीक है तो आप इसको concepts जादा मत पढ़िए बस 1R में जो पूरी unit complete करवाई जाती है उसको पढ़ लीजिए and कुछ previous year questions cover कर लीजिए ठीक है अब बहुत से बच्चे confused होंगे कि हम कैसे इसकी तयारी करें तो students आपको tension बिल्कुल भी नहीं लेनी है आप लोगों के अच्छे से तयारी हो इसके लिए हम आपके लिए लेकर आए है quick revision PDF for you just in it paper 1 ये sure 2000 questions इस PDF में आपको मिलेंगे ठीक है ये सारे के सारे updated questions है इसमें paper 1 के current affairs भी included है previous year questions included है most repeated and most expected questions और topics भी included है so मैं आपको guarantee देती हूँ कि आने वाले 3 से 4 दिनों में अगर आप ये 2000 questions को एक से 2 बार सिरफ इसका overview ले ले लेते हो फिर से मैं बोल रही हूँ सिरफ overview भी अगर ले लेते हो एक बार पढ़ लेते हो फिर दूसरी बार पढ़ लेते हो without इसका background जाने without इसकी detail में concepts को समझे भी अगर आप इसको पढ़ते हो न तो भी exam में अगर as it is question आ जाए तो आप immediately उस चीज़ को click कर सकते हो और आपका answer sure है कि ठीक होगा ही होगा तो जल्दी से आप इस quick revision PDF को access कर लीजिए इसके लिए आपको screen पर दीगे number पर whatsapp के through contact करना है and इसकी fee है सिरफ और सिरफ 599 online एक बार इसका access आपको मिल गया आप इसको lifetime के लिए भी use कर सकते हो यानि कि एक बार आपने इसको join कर लिया अगर आप लोग next December 2022 वाले examination भी देना चाहते हो तो भी आप लोग easily इसको पढ़के अपनी तयारी कर सकते हो या आपको जरूर help करेगा ठीक है ये तो है उन बच्चों के लिए जिनका exam 9, 11, 12 जुलाई को होने वाला है ठीक है ये चीज़े August वाले students को भी जो है help करेंगी अब आते हैं major focus जिस पे हमारा है कि 30 days में हम कैसे exam की तयारी करें तो आप लोगों के लिए तो समय भी जादा है तो tricks भी जादा रहेंगी तो students motivated रहना है घबराना नहीं है कि 30 days में कैसे करें क्योंकि इस समय पे बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनका भी तक 50% syllabus भी cover नहीं हुआ है ठीक है तो मैं आपको बता दूँ कि 30 days में भी UGCNate paper की तयारी आप लोग easily कर सकते हो अगर आप in tricks को follow करते हो तो set yourself a goal ठीक है पहले आपने क्या करना है आपने देखना है कि paper 1 में 10 units है paper 2 में भी 10 units है पहला step क्या करो एक से दो दिन लगाओ कि आपने जो पहले पढ़ा है ठीक है आपने जो पहले पढ़ा हुआ है उसको आप एक से दो दिन में पूरा revision कर लो इससे आपको पता चलता हैगा कि कितना आप याद रख पा रहे हो कितना आप भूल चुके हो ठीक है दूसरा क्या करना है आप लोग देख लीजिए जैसे कि आज जो हो चुकी है आपकी 5 जुलाइ ठीक है आप एक time table ये बना लीजिए ये लेकर चलिए कि 5 जुलाइ से लेकर कि 5 ऑगस्त तक आपके पास time है सो 30 days में कैसे आपने syllabus को cover करना है ये एक आप time table बना लीजिए ठीक है और मैं आपको बता दूँ जरूरी नहीं होता कि सारी की सारी units complete आपको पढ़नी है अगर आप 10 में से 7 to 8 units भी अच्छे से पढ़ते हो paper 2 की तो भी काफी हो जाता है paper 1 की भी आप 7 से 8 units अच्छे से पढ़िए बागी कि जो 2 से 3 units है उनको आप थोड़ा थोड़ा सा भी अगर overview ले लेते हो तो भी काफी होता है ठीक है तो आप 7 to 8 units का target ले करके चलिए तो 30 days में कैसे आप लोग 20 में से रख लीजे कि total 15 units आपको cover करनी है 30 days में ठीक है तो उसमें से काफी units ऐसी होंगी जो आपने complete कर ली होंगी काफी units ऐसी होंगी जो कि master level पे आप लोगों को आती होंगी तो आपको easy हो जाएगा ठीक है so write your 30 days subject to do list तो आपने बनाना है जैसे कि 5, 6, 7 July को आप लोग कौन से unit कर रहे हो 8, 9, 10 July को आप कौन से unit कर रहे हो उसके बाद 11, 12 July को आपने ये दोनों units को पूरी तरह से revise करना है तो इस तरह से revision को मिस्मत कीजेगा आपने 30 days planning में revision को साथ-साथ लेकर के चलिएगा ठीक है एक smart strategy ये है दूसरी क्या है कि सुभा अगर आप पढ़ने बैठते हो ठीक है आपने रात को सोने से पहले एक बार पूरा इसको revise करना है पूरे दिन में जो पढ़ते हैं उसको 30 minutes से 40 minutes लगते हैं revise करने में तो आपने जरूर daily revise करना ही करना है फिर जब एक बार एक unit आपकी complete हो जाती तो उस पूरी unit को आपने अच्छे से revise करना है उसके previous year questions देखने है उसके expected questions देखने है और आपकी एक unit पकी हो जाएगी ये trick को follow कीजिए ठीक है next आता है study plan बनाना है कि time अपना fix कीजिए time अपना निकालिए अब बहुत से लोग ऐसे जो job के साथ साथ करते है ठीक है उनको job भी करनी है पढ़ना भी है तो वो चीजें कैसे manage कर सकते हो वो आपको देखना है ठीक है अब जो बच्चे job करते हैं तो वो पूरा दिन पढ़ाई नहीं कर सकते उनको और भी जादा smart tricks follow करनी होती है तो वो smart tricks कैसे follow करेंगे ये भी मैं आपको बताती हूँ ठीक है तो आपके पास पूरा दिन तो नहीं है सिरफ शाम का समय है तो आप क्या कर सकते हो आपको notes बनाने की अब जरूरत नहीं है आपकी preparation अच्छे से हूँ इसके लिए हम आपके लिए लेकर आए है यूजसिनेट paper 1 का complete sorry paper 2 का complete study material study material में आपको full syllabus notes मिलते हैं and most expected mcqs मिलत किया है ठीक है तो कौन-कौन से subject का paper 2 का आपको study material मिलता है वो list आपको यहाँ पे नजर आएगी ना सिरफ यह study material ना सिरफ आपके यूजसिनेट exam qualify करने में आपकी help करता है बलकि मैं बता दू कि इसके बाद अगर paper qualify होगा तो आपका interview देना होता है so interview process में भी आपकी help करता है and इसके साथ ही June में exam है June के साथ-साथ बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो कि next exam December में भी देने वाले है तो यह study material आप एक बार join कर लीजिए एक बार access कर लीजिए download करके अपने system में रख सकते हो and इसको lifetime आप use कर सकते हो तो 1500 पे करके आप अपना एक बहुत बड़ा dream students one month में complete कर सकते हो पूरा कर सकते हो ठीक है तो जल्दी से इसको join कर लीजिए number पर contact कीजिए आपको इसका access मिल जाएगा ठीक है तो यह था smart study का एक trick revision everything daily जैसे मैंने बताया सुबह जो पढ़ा रात को revise करो कई students रात में पढ़ते हैं तो सुबह मतब जब पढ़ाई से उठ रहे हो तो उसको revise करो ठीक है जितने जादा previous year questions आप attempt करते हो expected questions आप attempt करते हो उतना आपके लिए बहतर रहता है paper 1 में तो students यही रहता है कि previous year questions and expected questions भी बहुत बार as it is आते है and यह जो most expected mcqs मैंने paper 1 के आपको बताए इसमें previous year questions भी included है ठीक है इसी के साथ make short notes short notes में आपको क्या लिखना है जैसे कि कोई छोटे से formulas होते हैं कोई short tricks होती हैं जिसकी help से आपको पता है कि दो number आपके पक्के होने वाले हैं तो ऐसे से short tricks लिखिए ठीक है short tricks आपके 10, 12, 20 pages के भी होंगे तो भी काफी आपको help करते हैं ठीक है बहुत सी चीज़े होती है जैसे माल लीजे research methodology के कुछ steps है तो बच्चों को steps याद नहीं रहते तो उसकी smart tricks हमने आपको बताई है कि कैसे उसको याद रखना है तो वो smart tricks को आप लोग short notes में लिख सकते हो तो unit wise short notes बनाया कीजिए जो की definitely आपको help करेंगे Give mock test, जितने सादा mock test देते हो उतना आपके लिए beneficial होगा इससे एक तो आप लोगों के speed build up होगी कि कैसे question को फटा-फट पढ़के फटा-फट समझ के attempt करना है दूसरा आप लोगों को हो सकता है mock test में जो questions मेले वो as a test exam में आ जाए ठीक है, इसके लिए students एक smart trick मैं बताती हूँ बिल्कुल free of cost है ये smart trick आप लोगों के लिए ठीक है आपको क्या करना है, मेरे description box में मैं एक link add कर दूँगी ठीक है, वो link किसका है, वो link है हमारे app global online का ठीक है, हमारा app है global online ये app को बिल्कुल free में आप download कर सकते हो play store पर जाकर ठीक है, वहाँ पर जाना है आपने, अलग से एक video का link मैं दे दूँगी वहाँ पर courses में जाकर के आप लोग free में mock test जो है वो attempt कर सकते हो बिल्कुल free mock test आप लोगों को मिलते हैं, एक भी रुपया उसके लिए नहीं देना है ठीक है, उसके साथ ही आप लोगों को evaluation test भी मिल सकते हैं ठीक है, evaluation test जो है students ये आप लोगों को help करते हैं easily exam qualify करने में ठीक है, so next है हमारा do smart work, ये मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ next है invest more time in repeated questions, repeated topics so आपको पहले देखना है कि कौन से topics repeat होते हैं उनको आपको जादा पढ़ना है again description box में कुछ videos के link मैं आपको दे दूँगी या फिर एक playlist का link मैं add कर दूँगी आपने उस playlist में देखना है paper one में most repeated topics पे मैंने बहुत से videos बनाई है ठीक है, अलग-अलग बनाई है कि teaching aptitude में कौन से topic आते हैं, comprehension वाला section कैसे करना है ठीक है, so ये जो repeated topics है, इसकी अलग से videos है ये आप देख लीचेगा, unit wise आपको complete analysis मिल जाएगा next time follow quick revision sessions, so quick revision session जैसे कि मैंने बताया one unit, one hour में जो complete करवाते हैं, इस तरह की videos आपने देखनी है जैसे आपके लिए हम लेकर आए हैं, कि you just need paper one complete हो जाएगा five hours में, तो वो complete video आपको पांच गंटे देखनी है यानि कि आप एक idea लेकर के चलो कि एक दिन में आपका paper one complete हो जाएगा बिल्कुल guarantee इस चीज़ की मैं आपको देती हूँ ठीक है, so जलरी से आप student जो भी tricks मैंने बताई है, उसको follow कीजिए description box जरूर देखेगा, जो भी links मिलेंगे videos के या फिर playlist के उनको जरूर follow कीजिएगा, वो आपकी बहुत जादा help करते है so I hope ये video आपके लिए helpful रही है, जो भी tricks मैंने बताई है, उनको आप जरूर follow करोगे and कोई भी query है तो आप comment करके मुझे बताईए so thank you so much and I wish you all the very best